हम चालेंज करते हैं देवेश चंद्र ठाकुर को कि आईए मैदान में आईए मैदान में अगर उकाद है और फर्या लिजिए तयार है हमारे तेज परताब भया तुम्हारे उकाद नापने के लिए दो मिनट में यादब का क्या पावर होता है ना यादब का क्या पावर होता लोगों के लिए दो मीनट काफी है यह आप समझ लिजेगा देवेश चंद्र ठाकूर जैसे कीरा अगर समाज में रहते हैं तो समाज को तोरने का यह काम करें लेकिन देवेश चंद्र ठाकूर पर केस नहीं होगा उसका तो सदस्ता चला जाना चाहिए जिस तरह का वह बता रहे हैं कि हम काम नहीं करेंगे तो ठीक है नहीं किजिएगा काम यादब और मुस्लिम और कुसबाहा किसी के काम का मोहताज नहीं है वो अपने बल से अपने मेहनत से कमा के खा लेंगे लेकिन आपके पीछे और आपके चपलूसी करने नहीं जाएंगे देवेश चंद्र ठाकूर सुन लो आने वाला बिधान सभा में तुमपहरी भी हम औकाद नाप देंगे इस समझद लेना तुम सिता वाली से हो तो हम भी मधुबानी से हैं यह समझ ले तुमारे परोशी ही है और तुम्हारा ओफ काध नाप देंगे तुम सांसोद हो इसलिए इज़त दे रहे हैं देवेश चंद्र ठाकूर अपने बेट तो आप जबान हुए है कि इतीस कुमार के पार्टी के एक नौ निर्वाचित संसद है देवेस चंद्र ठाको उनका साफ तौर पे कहना है यादो का कुस्वाहा का वोट हमको नहीं चाहिए था वो लोग ने भूट भी नहीं दिया है और वो लोग अगर हमसे कोई काम की कोई सांसद एक खास जाती को टार्गेट करके ये बाते कह रहे हैं और नितीश कुमार इस पर ना पूछ रहे हैं और ना ही इस देश की जनता भी उनसे पूछ रही है आखिर में ये क्या पूरा मामला है ये बाते क्यों कर रहे हैं प्राइबेट सभा में इनी सारे मसले पर कुछ वहाद मन्मे ना कर रहें कि यादव और कुछ वहाद से कोई काम करवाना है और ना उनका हम काम करेंगे देवाद्ट छंद्र ठाकूर का मानसी की सिति से हमको लगता है वह ग्रसित है इसलिए इस तरह की बात बोल रहे हैं आप भले ही ब्रह्माजी के मुख से पैदा ल माःड़ें प्राबलम है को हटा दिज्ये सबको हटा देशक को मतलब रहे हैं तो अपकी आप आ पको माफी मांगना होगा यादव और मुसलिम समाज के लोगों से और कुश वहाद समाज के लोगों से आप अमर्यादित सब्द का पड़योग कर रहे किसी जाती सुचक नाम लेके आप बोल रहे हैं आपको समझ में आ रहा है कि आप क्या कर रहे हैं इसका यह मतलब नहीं है कि आप ब्रामाजी के मुख से पैदा ले लिए हैं तो आप दलित और बहुजनों का अपमान करिएगा आपको यह राइट कोई नहीं देता है 14% मुसलमान, 14% यादव, 18% मुसलमान और कुसवाहा यह सब जाती उनको भोटे नहीं किया है इसलिए यह लाइट नहीं दिया था ऐसे लोग के कारण से ही आज बिहार बदनाम है, समाज बदनाम है, सीखिया मनोजाजी से हमारे पाटी में भी मनोजाजी है, कभी इस तरह का ब्यान उनको देते हुए नहीं देखे होंगे वो भी जाजी हैं वो भी ब्राह्मन समाज से आते हैं कभी देखे हैं मनो जाजी को लेकिन देवेश चंद्र ठाकूर अपने बेटा को बहिन का भातार यादब बनाएगा मुसलिम मनाएगा लेकिन यादब का बोट इसको यादब का काम नहीं करेंगे चाय आप क्या पिलाइएगा यादब के दूद पीके तो आप जवान हुए हैं और आप हमको चाय और नास्ता की बात कर रहे हैं यह बिहार है आप समझ लीजिए आप जिस जाती को बात किया है ना वो सबसे जादा 14 परसेंट वाले और 17 परसेंट वाले लोग हैं और कुस बह समाज भी कम नहीं है यह आप समझ लीजिया अगर आप जात पे उतर येगा तो हम लोग भी जात पे उतर सकते हैं लेकिन हम लोग जाती पाती नाहीं करने वाले लोग हैं हम लोग मोनोवल इतना बढ़ नहीं गया है, कि आप दलित और भाउजन समाज को निचा दिखाने का काम करिएगा, आपको इस्ठीपा देना परेगा, आरे जिस संभिधान पर हाते रख क्या आप सपत खाईएगा, अभी तो सपत भी नहीं लिए हैं, आप लेकिन आप तो सपत लेने स पहले तोरने की बात करने लगे आपको किसने राइट दिया है नितीश कुमार जी आप तो सभी जाती कि बर्गो को लेके चलने की बात करते हैं लेकिन ऐसे ऐसे लोग अगर संसद में चुन के जाते हैं तो क्या करेंगे हमें जब आप चाहिए ये भले ही ब्राह्मन समाज से आते हैं ब्राह्मन समाज को ऐसा नहीं है कि हम ब्राह्मन समाज को नहीं मानते हैं ब्राह्मन समाज को हम मानते हैं यह देवेश चंद्र ठाकुर के लिए यह लाइने हैं हमारे भी पार्टी में पहले भी बॉले मनोजाजी हैं लोग उनको मानते हैं उनको सुनते हैं यहां करेंगे कीड़ा बोले एक सांसत को जो चुन करके आ रहा है जनता जिसको चुन रहे आप उसको कि नहीं होगा उसका तो सदस्ता चला जाना चाहिए जिस तरह का वह बात किया है उसका तो सदस्ता रद होना चाहिए देवेश चंद्र ठाकूर का सदस्ता रद होना चाहिए जि वो अपने बल से, अपने मिहनत से कमा के खा लेंगे, लेकिन आपके पीछे और आपके चपलूसी करने नहीं जाएंगे, दिवेश चंदर ठाकूर, सुन लो, आने वाला बिधान सभा में, तुम्हारी भी हम उकाद नाप देंगे, समझ लेना, तुम सीतावधी से हो, तो हम भ हो गया है, तुम्हाँ मैदान में, दो मिनट में कम नहीं कर देंगे, हमारे तेज परताब भाईया, दो मिनट में अगर तुम्हारा कम नहीं कर देंगे, हमारे तेज परताब भाईया, तो समझ लेना, तेज परताब यादब के लिए देवेश चंदर ठाकूर जैसे लोगो लेकर देने का काम किया तो सभी जाती बर्ग के लोगों को टिकर देने का काम किया लेके एक द्धरम एक जाती को लोगों को दिया तुम्हारे जैसे अगर कीरे समाज में रहे तो समाज कभी एक जुटता नहीं हो सकता है जाकर के सवाल उठाएंगे आपको लग रहा है कि अब यादो जाती कि इसको जाना ही नहीं चाहिए ऐसे लोगों की सदस्ता रद होना चाहिए और नितीश कुमार से हम पहना चाहते हैं हमारी मांग है नि चाहें कोई भी आदमी हो और उसके या खुषवाँ जाती की बात करते हो बहुत सारे ऐसे अनके पार्टी में लोग है उन्हों से कहना है कि यह वह लोग नहीं कर रहे हैं किसी के अंदर जिंदन होगा ना जमीर, उनके पार्टी में नितिष कुमार के पार्टी में चाहे यादव हो, चाहे मु्स्लिम हो, चाहे कुस्णभाहा उनका अगर जमीर जिन्दा होगा ना तो यह मांग जरूर उठाएगा कि देवेश चंद ठाकुर का सदस्ता जाना चाहिए हम पूछना चाहते हैं देवेश चंद ठाकुर से क्या मुठी भर लोगों के बोट से आप चुनाब जीत गए हैं क्या आपको कुस बहाँ बोट नहीं दिया था क्या आ लेकिन हमारा पाटी सभी धरम के बात करता है इसलिए हम सम्मान करते हैं और बोल नहीं रहेंगे लेकिन अगर हम बोल देंगे ना तो हमारी आवास से जितने हम हैं जितनी हमारी ताकत है अगर एक एक आवाज उठ गया ना एक एक घर से तो तुभी कहां जाओगे किस बील में घुशोगे देश चंद्र ठाकूर अरे धंकी नहीं है वो क्या धंकी दे रहा है कि हम काम नहीं क करेगा अरे घसीट के लिए आएंगे घसीट के लिए जाएंगे तो यह सवाल करेंगे ठीक है तो प्रिया राज है राष्टिय जनता दल की नेत्री है और यह दिवेस चंद्र ठाकूर को ओपन चैलेंज दे रही है कि आप भले लाइन बोल लिए है आपके पास उतनी ताकत नहीं है मुठी भर लोग के वोट से आप सदन नहीं पहुचे है आपको यादों ने वोट किया होगा आपको कुसवाहा ने वोट किया होगा आपको मुसल्मानों ने वोट किया होगा और आप इस तरह से नहीं कह सकते हैं कि आप जाए घर पे घाना खान चाय नास्ता कर लि हमारा नम केशो याद हो है पुब्ली केश्टेस आप देख रहे हैं बहुत धन्यबाद